Namskar Dosto, स्वागत है आपका एक बार फिर से school academy के एनसीईआरटी सेक्शन में। चलिए स्टार्ट करते हैं इस अध्याय का दूसरा पार्ट और जानते हैं समाजशास्त्र और सामान्य बौद्धिक ज्ञान के बारे में। मतलब कि समाजशास्त्र क्या कहता है और हमारा सामान्य बौद्धिक ज्ञान क्या कहता है, इनके बारे में, इनके कम्बिनेशन के बारे में हम देखेंगे और इनमें क्या भिन्नता है यह भी हम देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हम देख चुके हैं कि किस तरह समाजशास्त्रीय ज्ञान ईश्वर मीमांसी और दार्शनिक प्रेक्षणों से अलग है। इसी प्रकार समाजशास्त्र सामान्य बौद्धिक प्रेक्षणों से अलग है। सामान्य बौद्धिक वर्णन सामान्यतः उन पर आधारित होते हैं जिन्हें हम प्रकृतिवादी और या व्यक्तिवादी वर्णन कह सकते हैं। व्यवहार का एक प्रकृतिवादी वर्णन इस मान्यता पर निर्भर करता है कि एक व्यक्ति व्यवहार के प्राकृतिक कारणों की पहचान कर सकता है। अतः समाजशास्त्र सामान्य बौद्धिक प्रेक्षणों एवं विचारों तथा साथ ही साथ दार्शनिक विचारों दोनों से ही अलग है। यह हमेशा या सामान्यतः भी चमत्कारिक परिणाम नहीं देता, लेकिन अर्थपूर्ण और असंदिग्ध संपर्कों तक केवल सामान्य संपर्कों की छानबीन द्वारा ही पहुंचा जा सकता है। समाजशास्त्रीय ज्ञान में बहुत अधिक प्रगति हुई है। ज़्यादा प्रगति तो सामान्य रूप से हुई, परंतु कभी-कभार नाटकीय उद्भवों से भी प्रगति हुई है। समाजशास्त्र में संकल्पनाओं, पद्धतियों और आंकड़ों का एक पूरा तंत्र है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह किस तरह संयोजित है। यह सामान्य बौद्धिक ज्ञान से प्रतिस्थापित नहीं किया जा सकता। सामान्य बौद्धिक ज्ञान अपरावर्तनीय है क्योंकि यह अपने उद्गम के बारे में कोई प्रश्न नहीं पूछता है, या दूसरे शब्दों में यह अपने आप से यह प्रश्न नहीं पूछता, मैं यह विचार क्यों रखता हूँ। एक समाजशास्त्री को अपने स्वयं के बारे में तथा अपने किसी भी विश्वास के बारे में प्रश्न पूछने के लिए सदैव तैयार रहना चाहिए, चाहे वह विश्वास कितना भी प्रिय क्यों न हो। क्या वास्तव में ऐसा है?
समाजशास्त्र के दोनों ही उपागम व्यवस्थित एवं प्रश्नकारी वैज्ञानिक खोज की एक विस्तृत परंपरा से निकले हैं। वैज्ञानिक कार्यविधियों के इस महत्व को तभी समझा जा सकता है जब हम अतीत की तरफ लौटें और उस समय की सामाजिक परिस्थिति को समझें जिसमें समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण का उद्भव हुआ था, क्योंकि आधुनिक विज्ञान में हुए विकासों का समाजशास्त्र पर गहरा प्रभाव पड़ा था। इसलिए हम संक्षिप्त रूप में देखें कि समाजशास्त्र की रचना में बौद्धिक विचारों की भूमिका कहाँ तक है। दोस्तों, अगले टॉपिक पे हम चलें, इससे पहले पीछे छूटे हुए हम बॉक्स को देख लेते हैं। और यहाँ दिया गया है प्रकृतिवादी और समाजशास्त्री में क्या डिफरेंट है। चलिए इनकी व्याख्या को देख लेते हैं। गरीबी एक शब्द दिया गया है यहाँ पर। इस गरीबी शब्द को प्रकृतिवादी जो विचारधारा के लोग हैं और समाजशास्त्री विचारधारा के जो लोग हैं, मतलब कि समाजशास्त्री लोग, ये अलग-अलग तरह से परिभाषित करते हैं इस गरीबी शब्द को। चलिए देख लेते हैं प्रकृतिवादी गरीबी शब्द को किस प्रकार से परिभाषित करते हैं। इनका कहना है कि लोग गरीब इसलिए हैं क्योंकि वे काम से जी चुराते हैं, समस्याग्रस्त परिवारों से आते हैं, परिवार का उचित बजट बनाने में अयोग्य हैं, बुद्धिमत्ता की कमी है एवं कार्य के लिए स्थानांतरण से डरते हैं। ये तो हो गया गरीबी के लिए प्रकृतिवादी विचारधाराओं की व्याख्या, गरीबी को किस नज़रिए से ये लोग देखते हैं। चलिए अब चलते हैं समाजशास्त्री विचारधारा पर कि ये लोग गरीबी को किस तरह से परिभाषित करते हैं। इनका कहना है समकालीन गरीबी का कारण वर्ग समाज में असमानता की संरचना है और वे लोग इससे ज़्यादा प्रभावित होते हैं जिनकी कार्य की अनियमितता दीर्घकालिक एवं मजदूरी कम है। दोस्तों, आपको समझ में आ ही गया होगा कि इन दो विचारधाराओं में कितना अंतर है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और प्रिय मित्रों, आप लोग समाजशास्त्र को बहुत ही बढ़िया से पढ़िएगा, ये हमारे दिमाग का ढक्कन खोल देगी। समाज को समझने, दुनिया को देखने और पहचानने समझने के लिए हमें ये बहुत बहुत नज़रिया प्रदान करेगी। इसलिए समाजशास्त्र को आप लोग बहुत बढ़िया से पढ़िएगा। अगर आप यूपीएससी के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत मोस्ट है।
चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। यह है असंदिग्ध संपर्क। बहुत से समाजों में जिसमें भारत के बहुत सारे भाग भी शामिल हैं, उत्तराधिकार और वंशानुक्रम की रेखा पिता से पुत्र को जाती है। इसे पितृवंशी व्यवस्था के रूप में जाना जाता है। इसे ध्यान में रखते हुए कि औरतों को संपत्ति में अधिकार मिलने की प्रवृत्ति अत्यधिक क्षीण है। भारत सरकार ने कारगिल युद्ध के बाद यह निर्णय किया कि भारतीय सैनिकों की मृत्यु पर मिलने वाली क्षतिपूर्ति की धनराशि उनकी विधवाओं को मिलनी चाहिए। निश्चित रूप से सरकार ने इस फैसले के अवांछित परिणामों का पूर्वानुमान नहीं लगाया। इस कारण बहुत सी विविधताओं सॉरी बहुत सी विधवाओं को अपने देवरों मतलब कि पति के भाइयों के साथ शादी करने के लिए मजबूर किया गया। कुछ मामलों में वह देवर बाद में पति जो कि अल्पवयस्क था, जबकि भाभी जो बाद में पत्नी बनी वह युवती थी। यह इस बात को निश्चित करने के लिए होता था कि क्षतिपूर्ति की धनराशि मृतक के परिवार में ही रहे। क्या आप इस तरह के अवांछित परिणाम वाले किसी अन्य सामाजिक कार्य अथवा ऐसे ही किसी शासकीय फैसले के बारे में सोच सकते हैं? दोस्तों विचार करिएगा इस पर। चलिए हम आगे चलते हैं और अगले टॉपिक के तहत हम पढ़ते हैं बौद्धिक विचार जिनकी समाजशास्त्र की रचना में भूमिका। प्राकृतिक विकास के वैज्ञानिक सिद्धांतों और प्राचीन यात्रियों द्वारा पूर्व आधुनिक सभ्यताओं की खोज से प्रभावित होकर उपनिवेशी प्रशासकों, समाजशास्त्रियों एवं सामाजिक मानव विज्ञानियों ने समाजों के बारे में इस दृष्टिकोण से विचार किया कि उनका विभिन्न प्रकारों में वर्गीकरण किया जाए ताकि सामाजिक विकास के विभिन्न चरणों को पहचाना जा सके। ये लक्षण उन्नीसवीं शताब्दी में आरंभिक समाजशास्त्रियों जैसे ऑगस्ट कोंट, कार्ल मार्क्स एवं हर्बर्ट स्पेंसर के कार्यों में पुनः दृष्टिगोचर होते हैं। अतः इस बात के प्रयास किए गए कि उन बातों के आधार पर विभिन्न तरह के समाजों का वर्गीकरण किया जाए। उदाहरण के लिए आधुनिक काल से पहले के समाजों के प्रकार जैसे शिकारी टोलियां एवं संग्रहकर्ता, चरवाहे एवं कृषक, कृषक एवं गैर औद्योगिक सभ्यताएँ।
आधुनिक समाजों के प्रकार जैसे औद्योगिकृत समाज। इस प्रकार के क्रमिक विकास का दर्शन यह मानता था कि पश्चिमी संसार आवश्यक रूप से ज़्यादा प्रगतिशील एवं सभ्य था। गैर पश्चिमी समाज को अशिष्ट और कम विकसित समझा जाता था। भारतीय औपनिवेशिक अनुभव को भी इसी दृष्टि से देखा जाना चाहिए। भारतीय समाजशास्त्र में भी इसी तरह के तनाव को देखा जा सकता है। बहुत पीछे इतिहास में अंग्रेजी उपनिवेशवाद के समय में जाइए और इसका बुद्धिजीवी तथा सिद्धांतवादी जवाब है। शायद इसी पृष्ठभूमि के कारण ही भारतीय समाजशास्त्र खासतौर पर विचारशील रहा है और यही इसके व्यवहार में भी दिखता है। अगली पुस्तक समाजशास्त्र का बोध में आप भारतीय समाजशास्त्री विचार, उसके सरोकारों और इसके वास्तविक व्यवहार के बारे में विस्तार से जानेंगे। डार्विन के जीव विकास के विचारों का आरंभिक समाजशास्त्री विचारों पर दृढ़ प्रभाव था। समाज की प्रायः जीवित जैववाद से तुलना की जाती थी और इसके क्रमबद्ध विकास को चरणों में तलाशने के प्रयास किए जाते थे, जिनकी जैविकी जीवन से तुलना की जा सकती थी। समाज को व्यवस्था के भागों के रूप में देखने के तरीके ने, जिसमें प्रत्येक का एक खास कार्य निष्पादन में रत हो, जिसमें प्रत्येक भाग एक खास कार्य निष्पादन में रत हो, सामाजिक संस्थाओं जैसे परिवार या स्कूल एवं संरचनाओं जैसे स्तरीकरण के अध्ययन को बहुत प्रभावित किया। इसकी चर्चा हमने यहाँ इसलिए की है क्योंकि उन बौद्धिक विचारों का जिनकी समाजशास्त्र की रचना में महत्वपूर्ण भूमिका है, इससे गहरा संबंध है कि किस प्रकार समाजशास्त्र आनुभविक वास्तविकता का अध्ययन करता है। ज्ञानोदय एक यूरोपीय बौद्धिक आंदोलन जो सत्रहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों एवं अठारहवीं शताब्दी में चला, कारण और व्यक्तिवाद पर बल देता है। उस वक्त वैज्ञानिक जानकारी भी उन्नत अवस्था में थी और साथ ही एक बढ़ता दृढ़ विश्वास यह भी था कि प्राकृतिक विज्ञानों की पद्धतियों द्वारा मानवीय पहलियों पहलुओं का अध्ययन किया जा सकता है और करना भी चाहिए। उदाहरणार्थ, गरीबी को अभी तक एक प्राकृतिक प्रक्रिया के रूप में जानी जाती थी। गरीबी जो अभी तक एक प्राकृतिक प्रक्रिया के रूप में जानी जाती थी, उसे सामाजिक समस्या के रूप में देखना प्रारंभ हुआ।
जो कि मानवीय उपेक्षा अथवा शोषण का परिणाम है। इसलिए गरीबी को समझा जा सकता है और उसका निराकरण हो सकता है। इसके अध्ययन का एक तरीका यह था कि एक सामाजिक सर्वेक्षण किया जाए और यह इस विश्वास पर विश्वास पर आधारित हो कि मानवीय प्रक्रियाओं को मापा जा सकता है और इनका वर्गीकरण किया जा सकता है। सामाजिक सर्वेक्षण के बारे में चर्चा पाँचवें अध्याय में की जाएगी। प्रारंभिक आधुनिक काल के विचारक इस बात से सहमत थे कि ज्ञान में वृद्धि से सभी सामाजिक बुराइयों का समाधान संभव है। उदाहरण के तौर पर फ्रांसीसी विद्वान ऑगस्ट कोंटे, जिनको कि समाजशास्त्र का संस्थापक समझा जाता है, का विश्वास था कि समाजशास्त्र मानव कल्याण में योगदान करेगा। चलिए हम अगले टॉपिक पे चलते हैं और देखते हैं भौतिक मुद्दे जिनकी समाजशास्त्र की रचना में भूमिका है। वो कौन से भौतिक मुद्दे हैं जिनकी समाजशास्त्र में, समाजशास्त्र की रचना में भूमिका है, इसके बारे में हम इस टॉपिक के तहत पढ़ेंगे। औद्योगिक क्रांति एक नए गतिशील आर्थिक क्रियाकलाप पूंजीवाद पर आधारित थी। औद्योगिक उत्पादन की उन्नति के पीछे यही पूंजीवादी व्यवस्था एक प्रमुख शक्ति थी। पूंजीवाद में नई अभिवृत्तियाँ एवं संस्थाएँ सम्मिलित थी। उद्यमी निश्चित और व्यवस्थित मुनाफे की आशा से प्रेरित थे। बाजारों ने उत्पादनकारी जीवन में प्रमुख साधन की भूमिका अदा की और माल, सेवाएँ एवं श्रम वस्तुएँ बन गई, जिनका निर्धारण तार्किक गणनाओं के द्वारा होता था। नई अर्थव्यवस्था पहले वाली अर्थव्यवस्था से एकदम अलग थी। इंग्लैंड औद्योगिक क्रांति का केंद्र था। औद्योगिकरण द्वारा आया परिवर्तन कितना असरकारी था, इसे समझने के लिए हम औद्योगिकरण से पूर्व की इंग्लैंड की जिंदगी पर सरसरी नज़र डालते हैं। औद्योगिकरण से पहले अंग्रेजों का मुख्य पेशा खेती करना एवं कपड़ा बुनना था। अधिकांश लोग गांवों में रहते थे। अपने भारतीय गांवों की तरह ही वहां भी कृषक एवं भूस्वामी, लोहार एवं चमड़ा श्रमिक, जुलाहे एवं कुम्हार, चरवाहे और मद्य निर्माता थे। समाज छोटा था, यह स्तरीकृत था, अर्थात विभिन्न लोगों की परिस्थिति एवं उनकी वर्ग स्थिति स्पष्ट परिभाषित थी।
सभी परंपरागत समाजों की तरह यह भी नज़दीकी आपसी व्यवहार की विशेषता रखता था। औद्योगिकरण के साथ ही सभी विशेषताएं बदल गई। नई व्यवस्था का एक प्रमुख मूल पक्ष था श्रम की प्रतिष्ठा कम होना, शिल्प संघ, गांव एवं परिवार के सुरक्षित स्थानों से कार्य का अलग होना। रूढ़िवादी एवं परिवर्तनवादी दोनों ही तरह के चिंतक सामान्य श्रमिकों की परिस्थिति की गिरावट को देखकर भयभीत थे, परंतु कुशल कारीगरों की स्थिति अलग थी। नगरीय केंद्रों का विकास और विस्तार हुआ। ऐसा नहीं था कि पहले शहर नहीं थे, लेकिन औद्योगिकरण से पहले उनका स्वरूप अलग था। औद्योगिक शहरों ने एक बिल्कुल नए नगरीय संसार को जन्म दिया। इसकी निशानी थी फैक्ट्रियों का धुआं और कालिख, नई औद्योगिक श्रमिक वर्ग की भीड़ भाड़ वाली बस्तियां, गंदगी और सफाई का नितांत अभाव। इसकी अन्य निशानियों में एक था नए प्रकार की सामाजिक अंतःक्रिया। एक हिंदी फिल्म का गीत आगे दिया गया है, जो कि सीआईडी फिल्म उन्नीस सौ छप्पन में आई हुई थी, उसका एक अंश है। का यह गीत शहरी जिंदगी के भौतिक एवं अनुभवात्मक पक्षों का चित्रण इस प्रकार करता है। चलिए गीत को हम लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये दिल है मुश्किल जीना यहाँ, जरा हटके जरा बच के, ये है बॉम्बे मेरी जान। कहीं बिल्डिंग कहीं ट्रामे कहीं मोटर कहीं मिल, मिलता है यहाँ सब कुछ एक मिलता नहीं दिल। इंसान का नहीं कहीं नामो निशा, कहीं सत्ता कहीं पत्ता, कहीं चोरी कहीं रेस, कहीं डाका कहीं फाका, कहीं ठोकर कहीं ठेस। बेकारों के हैं कई काम यहाँ, बेघर को आवारा यहाँ कहते हंस हंस, खुद काटे गले सबके कहें इसको बिजनेस। एक चीज के हैं कई नाम यहाँ, गीता बुरा दुनिया को है कहता, ऐसा भोला तू ना बन, जो है करता वो है भरता, है यहाँ का ये चलन। चलिए अब इस गीत के भावानुवाद भावानुवाद को देख लेते हैं, मतलब कि भावार्थ को देख लेते हैं। प्यारे दिल, यहाँ ज़िंदगी मुश्किल है, अगर तुम खुद को बचाना चाहते हो तो तुम्हें देखना पड़ेगा कि तुम किस रास्ते पर जा रहे हो। मेरे प्यारे, यह मुंबई है, तुम्हें यहाँ बहुमंजिली इमारतें मिलेंगी, ट्रामें मिलेंगी, वाहन मिलेंगे, कारखाने मिलेंगे, इंसानियत भरे दिल को छोड़कर तुम्हें यहाँ सब कुछ मिलेगा।
इंसानियत का यहाँ कोई नामो निशान नहीं है। यहाँ पर जो भी करें उसका कोई मतलब नहीं है। शक्ति या पैसा या चोरी या विश्वासघात ही यहाँ चलता है। अमीर लोग गृहविहीन लोगों की आवारा व्यक्तियों की तरह हंसी उड़ाते हैं, लेकिन जब वह एक दूसरे के गले काटते हैं तब उसे व्यापार कहते हैं। यहाँ इस एक कार्य को कई नाम दिए गए हैं। अंग्रेजी कारखानों के मशीनों द्वारा तैयार माल के आगमन से भारी तादाद में भारतीय दस्तकार बर्बाद हो गए, क्योंकि अत्यधिक विकसित कारखानों में उनकी खपत नहीं हो सकती थी। इन बर्बाद दस्तकारों ने मुख्यतः जीवन निर्वाह के लिए खेती को अपना लिया। ये स्टेटमेंट था देसाई जी का सन 1975 के दौरान का। कारखाना और इसके यांत्रिकी श्रम विभाजन को अक्सर किसानों, दस्तकारों, साथ ही साथ परिवार और स्थानीय समुदायों को जानबूझकर खत्म करने की कोशिश के रूप में देखा जा सकता था। कारखाने को एक आर्थिक कठोर नियंत्रण के रूप में देखा गया जो अभी तक बैरकों और जेलों तक था। कुछ के अनुसार जैसे मार्क्स मार्क्स कारखाना दस्तकारी था, फिर भी काफ़ी हद तक स्वतंत्रता की गुंजाइश थी। यहाँ श्रमिकों ने बेहतर जिंदगी हेतु सामूहिक कार्य प्रणाली एवं संगठित प्रयास दोनों चीज़ें सीखी। नए समाजों के उभरने का एक और संकेतक था घड़ी के अनुसार समय का महत्व, जो सामाजिक संगठन का आधार भी था। इसका एक महत्वपूर्ण पक्ष वह तरीका था जिसके अनुसार 18वीं और 19वीं शताब्दी में खेतिहर और औद्योगिक मजदूरों की बढ़ती संख्या ने तेजी से घड़ी और कैलेंडर के अनुसार अपने को ढालना शुरू किया, जो आधुनिक समय से पूर्व के काम के तरीके से एकदम भिन्न था। औद्योगिक पूंजीवाद के विकास से पहले काम की लय दिन के उजाले और जीतोड़ परिश्रम के बीच आराम या सामाजिक कर्तव्यों के आधार पर तय होती थी। कारखानों के उत्पादन ने श्रम को समकालिक बना दिया। इससे समय की पाबंदी, एक तरह की स्थिर रफ्तार, कार्य करने के निश्चित घंटे और हफ्ते के दिन निर्धारित हो गए। इसके अलावा घड़ी ने कार्य करने की अनिवार्यता पैदा कर दी। नियोक्ता और कर्मचारी दोनों के लिए समय अब धन है। यह व्यक्ति नहीं होता बल्कि खर्च होता है। यह व्यतीत नहीं होता बल्कि खर्च होता है। चलिए अगले टॉपिक से पहले हम पीछे छूटे हुए बॉक्स को देख लेते हैं और क्रियाकलापों को देख लेते हैं।
क्रियाकलाप फोर, ध्यान दें कि औद्योगिक क्रांति को प्रारंभ करने वाला देश ब्रिटेन कितनी शीघ्रता से ग्रामीण समाज से शहरी समाज में परिवर्तित हो गया। क्या भारत में भी इसी तरह की प्रक्रिया थी? 1810 में 20 प्रतिशत जनसंख्या कस्बों तथा शहरों में रहती थी और 1910 में 80 प्रतिशत जनसंख्या कस्बों तथा शहरों में रहती थी। इस प्रक्रिया का भारत में एक अलग तरह का प्रभाव था। शहरी केंद्र तो बढ़े, परंतु ब्रिटिश निर्मित वस्तुओं के प्रवेश के साथ अधिकांश लोग कृषि क्षेत्र की तरफ उन्मुख हुए। चलिए क्रियाकलाप पाँच देखते हैं। मालूम कीजिए कि किसी परंपरागत गांव, कारखाने और कॉल सेंटर में कार्य किस प्रकार नियोजित किया जाता है। दोस्तों ये सब क्रियाकलाप जो हैं आप लोगों के लिए हैं। आपने जो पाठ अभी तक पढ़ा, जो पढ़ रहे हैं, उन टॉपिकों के साथ ये क्रियाकलाप जुड़े रहते हैं और इन क्रियाकलापों के द्वारा हम अपने मस्तिष्क को कसरत करवा सकते हैं। चलिए क्रियाकलाप सिक्स पर चलते हैं। मालूम कीजिए कि किस प्रकार औद्योगिक पूंजीवाद ने गांवों और शहरों में भारतीय जीवन को, जनजीवन को बदल डाला है। मालूम कीजिए कि किस प्रकार औद्योगिक पूंजीवाद ने गांवों और शहरों में भारतीय जनजीवन को बदल डाला है। चलिए अब टॉपिक पे चलते हैं और देखते हैं हमें यूरोप में समाजशास्त्र के आरंभ और विकास को क्यों पढ़ना चाहिए। हमें यूरोप में समाजशास्त्र के आरंभ और विकास को क्यों पढ़ना चाहिए। समाजशास्त्र के अधिकांश मुद्दे एवं सरोकार भी उस समय की बात करते हैं जब यूरोपियन समाज अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में औद्योगिकरण और पूंजीवाद के आगमन के कारण भयंकर भयंकर रूप से परिवर्तन की चपेट में था। बहुत से मुद्दे जो उस समय प्रायः उठते थे, उदाहरण के लिए नगरीकरण या कारखानों के उत्पादन, सभी आधुनिक समाजों के लिए प्रासंगिक थे, यद्यपि उनकी कुछ विशेषताएँ थोड़ी अलग हो सकती थी। वास्तव में भारतीय समाज अपने औपनिवेशिक अतीत और अविश्वसनीय विविधता के कारण भिन्न है। भारत का समाजशास्त्र इसको दर्शाता है।
यदि ऐसा है तो उस समय के यूरोप पर ध्यान केंद्रित क्यों किया जाए? वहाँ से शुरुआत करना क्यों प्रासंगिक है? जवाब अपेक्षाकृत आसान है, क्योंकि भारतीय होने के नाते हमारा अतीत अंग्रेजी पूंजीवाद और उपनिवेशवाद के इतिहास से गहरे जुड़ा हुआ है। पश्चिम में पूंजीवाद विश्वव्यापी विस्तार पा गया था। नीचे बॉक्स में दिया गया उद्धरण यह दर्शाता है कि किस प्रकार पश्चिमी पूंजीवाद ने दो छोरों पर संसार को प्रभावित किया था। चलिए पहले हम बॉक्स को देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। पूंजीवाद और इसके द्वारा वैश्विक तौर पर समाजों का असमान रूपांतरण। सत्रहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में लगभग मिलियन 24 मिलियन अफ्रीकियों को दास बनाया गया था। पुनः पढ़ते हैं, सत्रहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में लगभग 24 मिलियन अफ्रीकियों को दास बनाया गया था, जिनमें से 11 मिलियन अमेरिका तक ही यात्रा में जीवित रहे। यह आधुनिक इतिहास में दिखने वाले जनसंख्या के बहुत बड़े आंदोलनों में से एक है। उनको अपनी जमीन और संस्कृति से उखाड़ा गया और दुनिया भर में अलग-अलग हिस्सों में भयावह परिस्थितियों में भेजा गया और पूंजीवाद की सेवा के कार्य में लगा दिया गया। दास प्रथा इस बात का एक प्रत्यक्ष उदाहरण है कि किस प्रकार लोगों को आधुनिकता के विकास के नाम पर उनकी मर्जी के खिलाफ फंसाया गया। दासता की संस्था 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में कम होने लगी, लेकिन हमारे लिए भारत में यह 1800 के बाद का काल था जब बंधुआ मजदूरी को अंग्रेजों द्वारा जहाज़ों में भरकर बंधुआ मजदूरों को अंग्रेजों द्वारा जहाज़ों में भरकर दूरस्थ देशों जैसे दक्षिण अमेरिका में सूरीनाम अथवा वेस्टइंडीज अथवा फिजी द्वीपों में उनकी सूती कपड़े की मिलों और चीनी कारखानों को चलाने के लिए ले जाया गया। एक प्रसिद्ध अंग्रेजी लेखक वी एस नायपाल, जिनको कि नोबेल पुरस्कार भी दिया गया, उन हजारों लोगों में से एक के वंशज है जिन्हें जबरदस्ती उन अनजान जगहों पर ले जाया गया जो उन्होंने कभी नहीं देखी थी और जहां से लौटने में वे असमर्थ थे और वहीं मर भी गए।
आर के लक्ष्मण द्वारा प्रस्तुत मॉरिशस का यात्रा विवरण हमें बीते हुए औपनिवेशिक और वैश्विक अतीत की याद दिलाता है। चलिए देखते हैं क्या है आर के लक्ष्मण द्वारा प्रस्तुत मॉरिशस का यात्रा विवरण। उनका कहना है यहाँ अफ्रीकी और चीनी, बिहारी और डच, पारसी और तमिल, अरबी, फ्रांसीसी और अंग्रेज सब एक दूसरे के साथ घुल मिल कर रहते हैं। उदाहरण के लिए एक तमिल जिसका भ्रामक सा दक्षिण भारतीय चेहरा था और एक लुभावना सा नाम भी था, राधा कृष्ण गोविंदन, सचमुच मद्रास से था। मैंने उसे तमिल में बात की, उसने मुझे फ्रेंच मिश्रित टूटी फूटी इंग्लिश में कठिनाई से जवाब देकर आश्चर्यचकित कर दिया। श्रीमान गोविंदन को तमिल का ज्ञान बिल्कुल नहीं है और उनकी जिह्वा ने तमिल का उच्चारण करना शताब्दियों पहले बंद कर दिया है। चलिए अब टॉपिक पे चलते हैं और ये टॉपिक है भारत में समाजशास्त्र का विकास। दोस्तों इस पार्ट में इतना ही और इस टॉपिक को हम अगले पार्ट के वीडियो में देखते हैं। तब तक के लिए नमस्कार। चलिए चलते हैं अगले टॉपिक पर और अगले वीडियो पार्ट में।